हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों को पता है कि कुछ दिन पहले ही rrc western railway, जिसका आरआरबी जोन आपका अहमदाबाद पड़ता है, तो दोस्तों यहाँ ग्रुप डी 2018 दिव्यांगजनों के लिए एक अपडेट आई थी जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट थी, और वो आपका था कि डीवी के दौरान बहुत सारे लोग एब्सेंट हुए थे और बहुत सारे लोगों का जो दिव्यांगजन श्रेणी में आते हैं उनका फिर से एक बार जो मेडिकल एग्जामिनेशन में रिपोर्ट आया है उसके अनुसार बहुत सारे दिव्यांगजनों की कुछ गड़बड़ियाँ पाई गई थी। तो रेलवे क्या डिसाइड किया कि इन सभी लोगों को एक बार फिर से मेडिकल एग्जामिनेशन में बैठा जाए। तो दोस्तों आप लोगों ने देखा था कि बहुत सारे कैंडिडेट का ऑलरेडी एक लिस्ट जारी किया गया था, तो उस कैंडिडेट का लिस्ट में बहुत सारे दिव्यांगजन कैंडिडेट का रोल नंबर मौजूद था, जिसमें बहुत सारे लोगों का फिर से एक बार मेडिकल एग्जामिनेशन किया जाना था। तो दोस्तों उसी को कंटिन्यू करते हुए एक और नया नोटिफिकेशन जारी हुआ है। तो इस नोटिफिकेशन में हम देखेंगे कि टोटल कितने लोगों को, नए दिव्यांगजनों को जगह मिला है और इन सभी लोगों का फिर से एक बार जो मेडिकल एग्जामिनेशन है फिर से होगा। तो चलिए इस नोटिफिकेशन को हम देखते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने में छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और अगर हमारे चैनल पर नए नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। तो चलिए नोटिफिकेशन स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा आपके सामने। सो फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हैं ये आपका ऑफिशियल सूचना आपके स्क्रीन पर, railway recruitment cell western railway. और दोस्तों यहाँ देखिए सब्जेक्ट में क्लियरली मेंशन्ड है for PWBD candidate whose medical examination held at Jagjivan Ram hospital JRH Mumbai central. तो दोस्तों यहाँ पर एक नोटिफिकेशन ऑलरेडी आप लोगों ने देखा था, तो उसी को कंटिन्यू करते हुए कुछ लोगों को वहाँ पर पेंडिंग बताया गया था, यानी कुछ लोगों का जो रिपोर्ट है वो आना बाकी था। तो उन सभी लोगों को अब यहाँ पर देख रहे हैं, फिलहाल इस लिस्ट में दो कैंडिडेट का है जो दिव्यांगजन श्रेणी में आते हैं, इनका रोल नंबर, इनका नाम, पापा का नाम और डीवी नंबर और किस डेट में इनका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, तो सारा कुछ यहाँ पर मौजूद है। तो चलिए नोटिफिकेशन हम बारीकी से देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर in continuation of notice dated 9/2/2022। तो दोस्तों आप लोगों को पता है कि 9 फरवरी को वो नोटिफिकेशन जारी हुआ था। The name of additional two PWBD candidate indicating date of re medical examination is given below. तो दोस्तों अब यहाँ पर दो दिव्यांगजन हैं, इन लोगों का रोल नंबर, इनका डिटेल यहाँ मौजूद है। तो इन दोनों कैंडिडेट को अब फिर से इनका री मेडिकल एग्जामिनेशन होगा और इनका जे जे हॉस्पिटल में ऑलरेडी हो चुका था। तो रेलवे कुछ डाउट हुआ तो सारा कुछ क्लियर करने के लिए तो इन सभी लोगों का अब फिर से एक बार री मेडिकल होगा। Candidate advised to visit RRC WR website to read all the instruction pertaining to the DV in the notice dated 9/2/2022। तो दोस्तों आपको हर प्रकार की जानकारी के लिए ऑफिशियल वेबसाइट में विजिट करते रहना है। अब देखिए आगे, the date of medical examination of the following candidate has been revise as under. तो दोस्तों यहाँ पर एक कैंडिडेट है जिनका जो L D O L category में आते हैं, तो इनका एक बार फिर से रिवाइज़ कर दिया गया है। तो पहले इनका जो रोल नंबर है मौजूद था दूसरे लिस्ट में, तो इनको फिर से अब री मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। तो इनका जो री मेडिकल होगा वो आपका बारह तीन दो हज़ार बाईस के डेट में होगा। तो इनका नाम है पंकज कुमार, पिता का नाम अशोक मंडल। तो फिलहाल दोस्तों ये देख रहे हैं आप, इस लिस्ट में तीन कैंडिडेट है जो दिव्यांगजन श्रेणी में आते हैं और इन लोगों को एक बार फिर से री मेडिकल होगा। दोस्तों इसी तरह की सूचनाएं लगातार हर जोन से आ रही है। तो जितने भी सीटें बची हुई है सारे सीट को फिल करने के लिए रेलवे नए नए डीवी लिस्ट जारी कर रहा है और जहां पैनल लिस्ट आना बाकी है तो उस उस जोन में पैनल लिस्ट आ रहे हैं। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं कि लगभग सारे सीटें फिलअप हो चुकी है और कुछ कुछ सीटों पर नए डीवी लिस्ट जारी किए जा रहे हैं। सो फ्रेंड्स ये रही आज की सूचना, मिलते हैं अगली सूचना में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।